आप सभी का सवागत है हमारे चैनल All India Football के एक और वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम बहुत सारे ट्रांस्वर अपडेट के बारे में बात खाने बाले हैं और तो और दोस्तो आप से भी को ये बता दू इस वीडियो इस बीन स्पॉंसर बाइ हलावट हलावट is providing 130% bonus on your first deposit get to know about हलावट at the end of the video so without wasting any more time let's get straightly and straightly on to the video तो दोस्तो सबसे वेले बात करते हैं जो सबसे बारा ट्रांस्फर and that is about Anwar Ali जी हाँ दोस्तो Anwar Ali is about to sign for ATK Mohan Baghan this summer itself on a 4-year deal 11 crore का package है और तो और ऐसा सुनने में भी आ रहा है कि उनको हर एक साल में उनको 2 crore रुपे दिया जाएं और तो और दोस्तो डील लगभग डनी है बस उनके paperworks ही बागी है अब दोस्तों आगे वरते हैं अगला न्यूज जो है देट इस अबाउट अनिकेज जादव जिनको बस 188 मिनिट्स का ही बस गेम टाइम मिला था इस बैंकोल के साथ उन्होंने उडिसाएफसी के लिए साइन कर चुके हैं for a two-year deal और तो और एक undisclosed transfer fee भी उडिसाएफसी ने इस बैंगल को पे किया है दोस्तों आगे बरते हूँ उडिसाएफसी ने एक और साइन किया that is about तनकाधर बाग जो की center back है उनके natural position बट वो right back पे भी खेलते हैं और तो और जो सबसे बरा है कि he have also scored in under 20 साफ under 20 international tournament इंडिया को represent किये थे जहाँ पे उन्होंने goal score किया था अगेंस नेपाग अब दोस्तों अगला न्यूस जो है वो ऐसा है कि एक खिलाडी ने अपना club को छोड़ा था क्योंकि उनके family regions के वज़े से बट कुछ अजीव हो गया जी हाँ दोस्तों हम बात कह रहे हैं मार्टीन चावेज की जिन्रोंने former North East United FC में भी खेल चुके हैं 12 जैनुवरी को मार्टीन चावेज के तरफ से एक बीडवाइस आया कि ही इस लिविंग रालसान उनाटेट फॉर हिस फैमिली रीजिन्स और तो और ही इस अब तो जोईन उरुवेज क्लब 16 जैनुवरी को क्या हुआ 16 जैनुवरी को यह आया कि he have decided to join Churchill Brothers and now he have decided to join Churchill Brothers on a two-year deal अब दोस्तों North East United FC की बात करते हैं 32 साल के attacking midfielder Pedro Tana जो की Churchill Brothers को छोड़ दिया है और मार्टीन चावेज ने Pedro Tana के जगह पे ही आपका Churchill Brothers जोईन किया है और तो और Pedro Tana have decided to join North East United FC in place of John Gastana John Gastana का कुछी दिनों पहले अपने अपने देश वापीज जा चुके हैं and Pedro Tana is about to play for North East United FC Pedro Tana की बात करते हैं he is a very very skilled attacking midfielder आप सभी ने उनके अभी कुछ दिनों पहले यह बहुत ही बरा अच्छा quality का goal score किया था against Rajasen United FC तो जो सबसे बरा biggest ISL transfer हो सकता है that is about Indian youngster Nikum Giyamar जो की बहुत उभरते हुए बहुत अच्छे youngster है Nikum Giyamar is said to be linked with many hero ISL clubs अब देखने वाली बात यह होगी which club signs him अब ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि जो भी club उनको sign करते हैं this will be the biggest move or you can say this might be the biggest move of hero ISL और तो और दोस्तो इम्रान खान जो कि Naughty Sunator FC के defensive midfiller है और इस season उनको उतना game time ना मिलने के करण उनको कई सारे clubs से offer दिये जा रहे है जैसे कि ATK Mohan Bagan फिर Chennai NFC अब दोस्तों Chennai NFC ऐसा बात भी सुनने में आ रहा है कि Chennai NFC आरे इन advanced stocks with इम्रान खान अब देखने वाली बात होगी which club he decides to join या फिर not इस seasonator FC ने भी उनको extension के लिए offer दिया है अब देखने वाली बात होगी what he decides for his future दोस्तों फिल्हाल के लिए इस वीडियो में इतना है था बलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में अब तक के लिए keep supporting and always support Indian football और दोस्तों हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा Thank you